हेलो स्टूडेंट्स, मैं शिवांगी गुप्ता Competition Community में आप सभी का स्वागत करती हूं। आज से हम hostel warden की सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। इसमें हम बाल मनोविज्ञान जो आपके एग्जाम में 10 नंबर का पूछा जाएगा, इसमें 10 आपके क्वेश्चन होंगे जो आपका टोटल 10 नंबर का होगा। तो आज से हम चाइल्ड साइकोलॉजी या बाल मनोविज्ञान की कक्षा की शुरुआत करेंगे। इसमें हम वो सारे टॉपिक्स कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा। साथ ही ये आपका जो चाइल्ड साइकोलॉजी होगा, बाल मनोविज्ञान होगा, वो आपके अन्य एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा। सबसे बड़ी बात कि अगर हम किसी सब्जेक्ट की शुरुआत करते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि हम आखिर ये सब्जेक्ट पढ़ क्यों रहे हैं, इसका उद्देश्य क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो अगर हम चाइल्ड साइकोलॉजी की बात करें, अगर हम hostel warden के लिए चाइल्ड साइकोलॉजी देख रहे हैं तो सबसे पहला सवाल कि हम hostel warden के लिए चाइल्ड साइकोलॉजी क्यों पढ़ रहे हैं। तो देखिए, आप लोग hostel warden बनने जा रहे हैं और एज अ hostel warden आप बच्चों के वार्डन होंगे, तो चाइल्ड साइकोलॉजी हमें सिखाता है कि हम बच्चों को किस प्रकार से समझें। बच्चों को बहुत सारी समस्याएं होती हैं, बहुत सारी दिक्कतें होती हैं और वो ऐसे लाइफ में कई सारे सिचुएशन से गुजरते हैं, कई सारे ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं जो वो अपने आसपास के लोगों से, अपने परिवार, मित्रों, रिश्तेदार, इन सब से नहीं कर पाता। चाइल्ड साइकोलॉजी में हम देखते हैं कि बालक ऐसे कितनी भी अवस्थाओं से होकर गुजरता है जिसमें वो अपने आप को अकेला महसूस करता है। इवन ऐसा भी होता है कि जब बालक जैसे जैसे बढ़ता है या ऐसे ऐसे उसके लाइफ में स्टेप आते हैं जब वो सही को गलत और गलत को सही नहीं कर पाता है। मीन्स कि चाइल्ड साइकोलॉजी हमें बच्चों को समझने में पूर्णतः मदद करता है। चाइल्ड साइकोलॉजी हमें समझाता है, सिखाता है कि हम बच्चों के विकास में किस प्रकार मदद कर सकते हैं। चाइल्ड साइकोलॉजी हमें ये जताता है, ये दिखाता है कि हम किसी बच्चा के समस्या को, अगर किसी बच्चा को क्या हो रही है, समस्या हो रही है, तो हम उसका समाधान कैसे निकाल सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि पहला पॉइंट कि चाइल्ड साइकोलॉजी का इंपॉर्टेंस क्या है। तो चाइल्ड साइकोलॉजी हमें किसी भी बालक, क्योंकि नाम से स्पष्ट हो रहा है चाइल्ड साइकोलॉजी, आपका जो साइकोलॉजी है चाइल्ड साइकोलॉजी, वो साइकोलॉजी का एक पार्ट है, बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान का एक पार्ट है। नाम से स्पष्ट हो रहा है। इसमें हम बालकों से संबंधित जो भी चीजें होंगी उन सभी चीजों का अध्ययन करेंगे, चाहे वो बालक का व्यवहार हो या बालक की समस्या हो या अच्छाई हो, बुराई हो, गुण हो, कोई भी चीज हो, जो बालक के विकास में जो भी तत्व आपके शामिल होंगे, ये सारी चीजों का अध्ययन हम चाइल्ड साइकोलॉजी में करेंगे। बच्चे का सामाजिक विकास, आर्थिक विकास, ये सारी चीजें हमें चाइल्ड साइकोलॉजी बताएगा। तो ये था हमारा चाइल्ड साइकोलॉजी होता क्या है।
दूसरी बात कि अगर हम चाइल्ड साइकोलॉजी की बात करें कि इसकी शुरुआत कब हुई थी, कब आया था, तो माना जाता है कि 1900 में हमारा बाल मनोविज्ञान आया था। साथ ही बाल मनोविज्ञान का एक प्रयोगशाला भी है जो उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में है। इन्हीं सबसे सवाल बनते हैं, इन सभी का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आज बस हमारा एक छोटा टॉपिक रहेगा कि आखिर चाइल्ड साइकोलॉजी क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, जो हम अभी देखते चल रहे हैं। साथ ही इससे थोड़े बहुत हम क्वेश्चन देखेंगे। इसके लिए कई ऐसे मनोवैज्ञानिक हुए हैं, ऐसे कई साइंटिस्ट हुए हैं, क्योंकि हर चीज के पीछे, हर खोज के पीछे कोई ना कोई व्यक्ति होता है। तो हमारे बाल मनोविज्ञान, इसके लिए भी कई ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जिनको हम समझेंगे। आप इधर ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका इमेज है क्या दर्शा रहा है? ये इमेज बच्चों की परिस्थिति को दर्शा रहा है। क्यों? क्योंकि चाइल्ड साइकोलॉजी हम पढ़ ही इसलिए रहे हैं ताकि हम किसी बच्चे की परिस्थिति को समझ सकें, बच्चा कैसा अनुभव करता है, बच्चे पे क्या बीतती है। कभी कभी हम उसकी समस्याओं का समाधान नहीं कर पाते हैं, तो चाइल्ड साइकोलॉजी हमें लाइफ को जीना सिखाता है। मीन्स कि चाइल्ड साइकोलॉजी का मतलब सिर्फ इतना नहीं है कि आप एक छोटा सा बच्चा है बस उसके बारे में अध्ययन कर रहे हैं। जब एक बच्चा माता के गर्भ में होता है तब से लेकर जब तक बच्चा मृत्यु को प्राप्त नहीं कर लेता तब तक वो चाइल्ड साइकोलॉजी में होता है। हम वो सारी गतिविधियों को पढ़ते हैं। जब आप बच्चों की अवस्थाएं पढ़ेंगे, विकास की अवस्थाएं पढ़ेंगे, तब आपको ये और क्लियर होगा। चलिए, अच्छा, हम जो जो पढ़ते जा रहे हैं उससे क्या क्या सवाल बनेंगे वो भी हम देखते चलेंगे ताकि आपका टॉपिक के साथ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाए। देखिए, मैंने आपको बताया था कि बाल मनोविज्ञान शाला कहाँ है, तो ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश में बाल मनोविज्ञान शाला कहाँ है? आपके इलाहाबाद में है। ये इलाहाबाद का इमेज है। बाल मनोविज्ञान को लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी? ताकि हम बच्चों की समस्याओं का समाधान निकाल सकें, इसीलिए हमें मनोविज्ञान की आवश्यकता पड़ी। साथ ही hostel warden में इसे शामिल करने का भी उद्देश्य यही है कि आप एक hostel warden बनने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपका जो नैतिक जिम्मेदारी है वो ये है कि आप बच्चों को समझें। आप जितना ज्यादा बच्चों को समझेंगे उतना ही आप बेहतर उनके विकास में मदद कर सकेंगे। इसके अलावा आप लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आपके लिए और आपके मित्रों के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकता है। Hostel warden जिसकी तैयारी आप सभी कर रहे हैं और जो तैयारी नहीं किए हैं वो भी अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं हमारे Competition Community के साथ जुड़कर। हमारा जो बैच है वो हाल ही में प्रारंभ हुआ है और ये कंटिन्यू चल रहा है। हमारा Competition Community आप लोगों के लिए CGPSC का नया बैच ठीक आपके Gandhi Chowk में 19 जुलाई को प्रारंभ कर रहा है, जो आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है। साथ ही स्टार्टिंग के जो 50 स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए स्पेशल ऑफर होगा, तो आप जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन प्रारंभ कर सकते हैं। साथ ही महिला पर्यवेक्षक जो अपने आप में महिलाओं के लिए एक प्रतिष्ठित पोस्ट है और इसकी संख्या 1750 है, इसकी इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं, जो हमारे गांधी चौक में 10 जुलाई को प्रारंभ हो रहा है। मंगला चौक में भी आप ये क्लास देख सकते हैं। मंगला चौक और गांधी चौक दोनों में ही आपकी कक्षाएं चलेंगी। साथ ही ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड में होगी। और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। ये देखने से पहले एक चीज और मैं कहना चाहूंगी कि जो हमारा बाल मनोविज्ञान है, उनके जो पिता हैं, सबसे पहले हर किसी ना किसी के पीछे मैंने बताया कि एक खोज करता होता है। तो बाल मनोविज्ञान के अगर पिता की बात की जाए तो एक मनोवैज्ञानिक है जीन पियाजे जी, उन्होंने बालकों के व्यवहार का एक व्यवस्थित ढंग से अध्ययन किया है, इसीलिए उन्हें बाल मनोविज्ञान का पिता भी कहा जाता है। मैं आप लोगों को जो भी चीजें बोलती हूँ आप लोग उन्हें ना नोट किया करिए, क्योंकि ये सारी चीजें आप लोगों को लिखा हुआ नहीं मिल सकता और इनसे सवाल बनेंगे। चलिए एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन से समझने का प्रयास करेंगे। और दूसरी चीज ये, शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? कथन देखने से पहले मैं आपको बता दूं कि शिक्षा मनोविज्ञान ऐसा मनोविज्ञान है जो बालकों के विकास से ही संबंधित है, जो बच्चों के शिक्षा से ही संबंधित है। मनोविज्ञान ऐसा विषय है जिसमें आप रट नहीं सकते। इसमें आप जितना ज्यादा चीजों को समझेंगे उतना ही चीजें आपको क्लियर होंगी, आप इसे कभी रट नहीं सकते। तो ध्यान रखिएगा, बाल मनोविज्ञान को आपको समझना है, रटना नहीं है। तो एक सवाल दिया है शिक्षा, आपके एग्जाम में बिल्कुल ऐसे ही सवाल आएंगे एज it is, एकदम सेम कॉपी पेस्ट नहीं होगा, लेकिन इतना है कि ये कक्षा आप कंप्लीट कर रहे हैं, पूरा जो आपका क्लास का सीरीज चलेगा इतना आप कंप्लीट कर ले रहे हैं तो आपके hostel warden में 10 नंबर कहीं नहीं गए हैं। बस इस चीज को ध्यान में रख के क्लास अटेंड करिएगा और आंसर लगाते जाइएगा, भले ही वो गलत क्यों ना हो। शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? बच्चे अपने ज्ञान का सृजन स्वयं करते हैं। अभी समझते चलेंगे, क्वेश्चन के माध्यम से हम टॉपिक को समझेंगे। बच्चे अपने ज्ञान का सृजन स्वयं करते हैं, बिल्कुल ये बिल्कुल सही बात है। बच्चे अपने ज्ञान का सृजन स्वयं करते हैं। जितने भी आपके मनोवैज्ञानिक हैं उनका ये मानना है कि कभी कभी क्या होता है, हम बच्चों को उनका उत्तर नहीं दे पाते हैं। बच्चे बहुत ज्यादा जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं, वो सवाल करते हैं। बच्चे के मन में आता है कि ये आग से हाथ क्यों जलता है, पानी ऐसा क्यों होता है, सूरज क्यों निकलता है, पानी क्यों बरसता है, लाइट ऐसा क्यों होता है। तो ये क्या करता है बच्चा, इमेजिनेशन करता है, कल्पना करता है, अपने ज्ञान का सृजन करता है। तो यहाँ पर पहला जो सेंटेंस लिखा हुआ है कि शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से कौन सा कथन सत्य है, तो ये बिल्कुल सही बात है कि जो बच्चा होता है वो अपने ज्ञान का सृजन स्वयं करता है। दूसरा है कि विद्यालय में आने से पहले बच्चे को कोई पूर्व ज्ञान नहीं होता है, ये बिल्कुल गलत बात है। देखते चलिएगा ध्यान से।
जब बच्चा छोटा होता है ना और स्कूल में जाता है तो बच्चे को ज्ञान होता है। ये बिल्कुल गलत बात है कि विद्यालय में आने से पहले बच्चे को कोई पूर्व ज्ञान नहीं होता। जब बच्चा विद्यालय में प्रवेश करता है तो उसे नॉलेज होता है। घर में जो भाषाओं का प्रयोग किया जाता है वो बच्चे को पता होता है। घर का जो माहौल होता है, घर से वो जो भी चीजें सीखता है वो सारी चीजें वो सीख कर आता है स्कूल आने से पहले। ये बिल्कुल गलत बात है कि स्कूल आने पर बच्चा कोरा कागज होता है या बच्चे को कोई ज्ञान नहीं होता, ये बिल्कुल गलत बात है। बच्चे हमेशा सीख कर आते हैं, बच्चे अपनी भाषा को सीख कर आते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, मदर टंग भी कहते हैं। आप लोग देखते होंगे मदर टंग हम देखते हैं, तो मदर टंग होता क्या है, इसे हम कहते हैं मातृभाषा, अर्थात इसे प्राथमिक भाषा भी कहते हैं। ऐसा भाषा जो बच्चा अपने घर में सीखता है, जो सबसे पहले सीखता है, वो उसका क्या होता है, मदर टंग होता है। मदर टंग मीन्स क्या होता है, ये फर्स्ट लैंग्वेज होता है। आप लोग जब धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, चूंकि आज हमारा इंट्रोडक्शन क्लास है तो बस समझेंगे कि आपका जो प्राथमिक भाषा होता है, जो प्राइमरी लैंग्वेज होता है, इसे हम फर्स्ट लैंग्वेज भी कहते हैं, क्योंकि बच्चा सबसे पहले इसी लैंग्वेज को सीखता है। और हमारा जो मनोविज्ञान है वो यही कहता है कि आप बच्चों पर किसी तरह का प्रेशर ना डालें, बच्चे को आप उसी की भाषा में बातचीत करने दें। तो ये कथन हमने देखा कि विद्यालय में आने से पहले बच्चे को कोई ज्ञान नहीं होता, तो गलत बात है, बच्चे को अपनी भाषा का ज्ञान होता है। तो क्या ये सेंटेंस अभी सही होगा? नहीं होगा, तो ये आपका गलत हो गया। दूसरा है, अधिगम प्रक्रिया में बच्चों को कष्ट होता है। देखिए ये कब तक ठीक होगा, जब आप बच्चों को सिखा रहे हैं उसके बाद भी बच्चे को कष्ट हो रहा है। बाल मनोविज्ञान बिल्कुल गलत मानता है इस चीज को कि बच्चे को कुछ नहीं आता, बच्चा नहीं सीखता। बाल मनोविज्ञान कहता है कि अगर आप बच्चे को खेल खेल के माध्यम से या खोज विधि के माध्यम से या रुचि पैदा करके अगर आप बच्चों को किसी तरह सिखाएंगे या समझाएंगे तो बच्चे को सीखने में कष्ट नहीं होगा। तो देखिए बाल मनोविज्ञान ना बच्चों की निगेटिव से बिल्कुल दूर रहता है। बच्चा मतलब आपका जो बाल मनोविज्ञान है वो निगेटिविटी को बिल्कुल स्वीकार नहीं करता। किसके लिए? बच्चों के लिए। तो बच्चा जो होता है वो क्या होता है, बाल मनोविज्ञान ये मानता है कि वो छोटा वैज्ञानिक होता है। तो ये कहना बिल्कुल गलत होगा। अधिगम प्रक्रिया का मतलब क्या होता है? अधिगम प्रक्रिया का मतलब ऐसा प्रक्रिया जब बच्चा सीखने की स्थिति में हो। अधिगम का मतलब होता है लर्निंग, लर्निंग मीन्स सीखना। तो जब सीखने की प्रक्रिया होती है उसमें बच्चे को कष्ट होता है, ये एक बिल्कुल गलत बात है। मैंने आपको बताया कि बच्चा जो है अगर आप उसे अच्छे विधि से सिखा रहे हैं, उसकी रुचि से सिखा रहे हैं, तो बच्चा जरूर सीखेगा। तो ये बात भी बिल्कुल गलत है। आपका ऑप्शन बी और सी गलत हो गया। अब बचा डी। बच्चे यथावत वही सीखते हैं जो उन्हें पढ़ाया जाता है। क्या ये वाक्य सही होगा?
बताइए आप लोगों का आपके मन में जो भी चलता है, देखिए आपका ये जो बाल मनोविज्ञान का जो क्लास चलेगा आप इसमें अपनी बिल्कुल मन की बातें लिख सकते हैं, क्योंकि बाल मनोविज्ञान क्या करता है, मन का विज्ञान होता है, इसमें हम बच्चों की भावनाओं को समझते हैं। तो आप भी क्या है एक स्टेज में, हम लोग भी जब आप लोग अवस्था पढ़ेंगे ना तब आप लोगों को समझ में आएगा कि हम लोग भी एक स्टडी हो रही है हमारी भी। तो ये जो फोर्थ पॉइंट है ये कहता है कि बच्चे यथावत वही सीखते हैं जो उन्हें पढ़ाया जाता है। बिल्कुल गलत बात है, आप अपने ऊपर ले लीजिए। एग्जैक्टली जो चीजें मैं सिखा रही हूँ क्या एग्जैक्टली आप लोग सेम वही बोलेंगे? नहीं, आप लोगों का खुद का भी सेंस होता है, आप लोगों में खुद बहुत सारी रचनात्मक वृद्धि होती है, बुद्धि होता है आपके अंदर, और कल्पना क्षमता होता है, और आप में खुद इतना टैलेंट होता है कि आप चीजों को क्या कर सकते हैं, तोड़ मोड़ कर सकते हैं, उसका मॉडिफाई कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं होता है कि आप जैसा बच्चे को सिखाएंगे सेम वो वैसा ही सीखेगा। मैं जैसा आपको सिखाऊंगी वैसा ही सेम टू सेम आप नहीं सीखेंगे, बल्कि आप उसमें और ज्यादा क्या करेंगे, मॉडिफाई करेंगे, अपने तरीके से चीजों को स्वीकार करेंगे। तो ये यहाँ पर कथन क्या हो गया आपका, गलत हो गया। तो हमारा ऑप्शन क्या बचा, A. तो आंसर क्या होगा आपका, A. बिल्कुल आप लोगों का क्वेश्चन ऐसा ही बनेगा। आप लोग जब चाइल्ड साइकोलॉजी, बाल मनोविज्ञान जो आपका सिलेबस में लिखा हुआ है वहां से ऐसे ही सवाल आएंगे। ये कौन है आपके, मैं जीन पियाजे जी की बात कर रही थी, जो हमारे बाल मनोविज्ञान के क्या है, फादर हैं। तो ये आपके जो बाल मनोविज्ञान है उनके फादर कौन है, जीन पियाजे जी हैं। इस चीज को ध्यान रखिएगा, सवाल आता है। तो बाल मनोविज्ञान के पिता कौन है, बाल मनोविज्ञान के पिता जीन पियाजे जी हैं। यहाँ ध्यान दीजिएगा, Jean Piaget is called the father of child psychology. He was the first psychologist जो क्या किए हैं आपका, सिस्टमेटिकली स्टडी किए हैं। तो he was the first psychologist to systematically study the acquisition of क्या, अंडरस्टैंडिंग इन चिल्ड्रन। एक्विजिशन का अर्थ क्या होता है, सबसे पहले ये समझिए। एक्विजिशन का अर्थ होता है आपका अर्जन। एक्विजिशन का मतलब होता है अर्जन। अब अर्जन का मतलब क्या होता है, यहाँ पर जो भी वर्ड्स आते हैं ना उस पर ध्यान दीजिए। एक्विजिशन का मतलब होता है अर्जन। अब अर्जन का मतलब क्या होता है, तो आप लोग आगे देखेंगे अर्जन और सीखना। तो अभी बस इतना ध्यान रखिएगा कि जो आपका अर्जन होता है ना ये नेचुरल होता है, ठीक, लेकिन जो आपका सीखना होता है ना वो आर्टिफिशियल होता है। कैसे होता है, अभी छोटा सा एग्जांपल दे रही हूँ। आपका जो फर्स्ट लैंग्वेज है उसको आपको बैठ के सिखाया नहीं जाता है कि नहीं तू यही बोल। क्या होता है, आप घर में आसपास में जो चीजें सीखते हैं, जैसा लैंग्वेज में आपको रखा जाएगा आप ऑटोमेटिक चीजों को सीखेंगे। जहां पर आप ऑटोमेटिक चीजों को सीखते हैं नेचुरल वे पे, वहां पर क्या होगा, आपका अर्जन होगा, एक्विजिशन होगा। और जहां पर सीखता कहाँ है इंसान, वो सीखने का मतलब ये होता है कि जब इंसान सिस्टमेटिक रूप से बैठा हो, एकदम कॉन्शियस माइंड हो, एकदम कॉन्सेंट्रेट कर रहा हो। लेकिन जो अर्जन होता है ना वो एकदम नेचुरल रहता है। कहीं पर भी आप कुछ भी अपने आप चीजों को ऑब्जर्व कर रहे हैं, ग्रहण कर रहे हैं, जो चीज आप ऑटोमेटिक सीख रहे हैं, बस इतना ध्यान दीजिएगा, जो चीज आप ऑटोमेटिक सीख रहे हैं या समझ रहे हैं वो आपका अर्जन है। और जिसमें आप एकदम कॉन्सेंट्रेट होकर ध्यानपूर्वक किसी चीज को समझने का प्रयास करें, सीख रहे हैं, वो आपका सीखना होगा। आगे हम लोग पढ़ेंगे, यहाँ से भी सवाल बनते हैं अर्जन और सीखना से। अर्जन ऐसे आप लोग देख सकते हैं कि आपका जो फर्स्ट लैंग्वेज होता है, जो आप लोग घर में कब सीख जाते हैं आपको पता नहीं चलता, अर्जन आपका फर्स्ट लैंग्वेज है। और जब आप क्या करते हैं, आप लोग जो छत्तीसगढ़ी बोली बोलते हैं, आपको एकदम नेचुरल वे पे आता है, आप लोग कैसे भी बोल सकते हैं छत्तीसगढ़ी बोली, ये आपका क्या है, अर्जन है, एक्विजिशन है। लेकिन आप क्या करते हैं, जब इंग्लिश में बात करते हैं, इंग्लिश में कन्वर्सेशन करते हैं, आप लोग इंग्लिश के लिए स्पोकन क्लास वगैरह भी जाते हैं, जो ज्वाइन करते हैं, वो क्या होता है, आपका सीखना होता है। तो ये क्या होता है, आपका लर्निंग होता है। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस है, आगे हम इसको और डीप में देखेंगे। तो ये चीज क्लियर हुई। बस इतना ध्यान रखिएगा कि आपके जो बाल मनोविज्ञान के पिता हैं वो कौन है, जीन पियाजे जी हैं, क्योंकि ये फर्स्ट साइकोलॉजिस्ट है जिन्होंने बच्चों का क्या किया, एक सिस्टमेटिक वे पे स्टडी किया है। इसके अलावा एक और सवाल बनता है, देखिए अगर आपसे पूछा जाए बाल मनोविज्ञान का पिता, बाल मनोविज्ञान का अगर आपसे पिता पूछा जाए तो किनका नाम याद रखिएगा, जीन पियाजे जी का नाम रखिएगा। लेकिन यहीं पर हमने एक सवाल देखा, ये शिक्षा मनोविज्ञान, सिर्फ दो वर्ड का अंतर है, बाल और शिक्षा। मैं फिर रिपीट कर रही हूं, अगर आपसे पूछा जाए बाल मनोविज्ञान का पिता तो जीन पियाजे जी आएंगे, और आपसे शिक्षा मनोविज्ञान का पिता पूछा जाए तो थॉर्नडाइक आएंगे। वो भी एक मनोवैज्ञानिक है जो बच्चों की शिक्षा के लिए क्या किए हैं, एक अध्ययन किए हैं, डीप स्टडी किए हैं, जिसमें वो समझ सके कि आखिर हम बच्चों को कैसे पढ़ाएं, कैसे उन्हें शिक्षा दें कि बच्चा क्या करे, इजी वे पे समझे। वो बताते हैं कि बच्चों को हमें ऐसी गतिविधियां करानी चाहिए जिससे बच्चा क्या करे, खेल खेल से ही अपनी शिक्षा को ग्रहण करे, उसको शिक्षा बोझ ना लगे। तो इसके लिए आपके जो थॉर्नडाइक हैं, जिन्हें शिक्षा मनोविज्ञान का पिता कहा जाता है, उन्होंने ही क्या किया है, बच्चों के लिए डीप स्टडी किया है कि बच्चों का एजुकेशन कैसा होना चाहिए। ये भी हम आगे देखेंगे, बस अंतर याद रखिएगा, शिक्षा मनोविज्ञान मीन्स थॉर्नडाइक, बाल मनोविज्ञान मीन्स आपके जीन पियाजे जी। चलिए ये देखिए, अभी मैं बात ही कर रही थी, एक क्वेश्चन आ गया। हम क्वेश्चन से टॉपिक को समझने का प्रयास करेंगे। शिक्षा मनोविज्ञान के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? फ्रोबेल को नहीं, यहाँ पर फ्रोबेल की बात हुई नहीं हुई है अभी, हर्बर्ट की भी बात नहीं हुई है, पेस्टोलॉजी की भी अभी बात नहीं हुई है। तो बच्चे कौन, अभी हमने देखा E.L. Thorndike. E.L. जो थॉर्नडाइक है, मैं थॉर्नडाइक की ही बात कर रही थी, इनका पूरा नाम है। जो आपके थॉर्नडाइक साहब हैं, यही क्या है, आपके शिक्षा मनोविज्ञान के पिता हैं। और बाल मनोविज्ञान के पिता कौन है आपके, जीन पियाजे जी। इनके बारे में देखेंगे।
ये है। ये कौन है आपके? थार्नडाइक है। मैं इन्हीं की बात कर रही थी। ये आपके थार्नडाइक है जिन्होंने बच्चों के लिए क्या किया है, डीप स्टडी किया है बच्चों को समझने के लिए। ये पॉइंट्स हैं, इन सबको आप लोग नोट करते जाइएगा कॉपी में, ये एक आपका एक प्रॉपर नोट्स हो जाएगा। सिर्फ सुनना नहीं है आप लोगों को, साथ में लिखते भी जाना है। तो इन सब चीजों को नोट करते चलेंगे। ये देखिए लास्ट पॉइंट ध्यान दीजिएगा, उन्होंने शैक्षिक मनोविज्ञान को अधिक व्यवस्थित रूप दिया है। किन्होंने दिया है? आपके थार्नडाइक ने दिया है, इसीलिए इन्हें शिक्षा मनोविज्ञान का पिता कहा जाता है। चलिए अभी हम जो पढ़ रहे हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन करते जाएंगे। शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का वर्ष कौन सा माना जाता है? कमेंट करते रहिए, बताइए। मैंने आपको अभी पढ़ाया है कि शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का जो वर्ष है वो 1900 माना गया है। याद रखिएगा, माना जाता है कि हमारा मतलब हम क्या कर रहे थे, बच्चों को बहुत सारी समस्याएं हो रही थी, हम बच्चों को नहीं समझ पाते थे, बच्चे दुखी क्यों होते हैं, वो इतने क्रोधी स्वभाव के क्यों होते हैं, वो अकेले अकेले क्यों होते हैं, बच्चे जो बनना चाहते हैं उसे छोड़ हम बच्चों पर जबरदस्ती क्या करते हैं, अपना सपना थोपते हैं। तो इन सब चीजों को समझने के लिए ही क्या हुआ, बाल मनोविज्ञान की जरूरत पड़ी। और बाल मनोविज्ञान की उत्पत्ति को कब माना जाता है, तो बाल मनोविज्ञान की उत्पत्ति को 1900 माना जाता है। इस चीज को ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये कौन है आपके? स्किनर साहब हैं। ये आपके मनोवैज्ञानिक हैं। आपको बाल मनोविज्ञान में बहुत सारे ऐसे मनोवैज्ञानिक मिलेंगे जिन्होंने बच्चों के लिए स्टडी किया है। अभी हमने देखा दो वैज्ञानिक देखे हम, दो मनोवैज्ञानिक, जिसमें जीन पियाजे जी, जीन पियाजे जी को क्या कहा जाता है? Father of child psychology. और अभी हमने उसके बाद क्या देखा, थार्नडाइक। थार्नडाइक को क्या कहा जाता है? उन्हें एजुकेशन साइकोलॉजी का क्या कहा जाता है? फादर कहा जाता है। हमने ये देखा। और अगले जो है आपके स्किनर साहब, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इनसे भी सवाल बनते हैं। तो स्किनर ने क्या कहा, स्किनर के हिसाब से जो बाल विकास की परिभाषा होगी वो क्या है? कई ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने अपने अपने रिसर्च के हिसाब से डेफिनेशन दिया है। तो इनके हिसाब से क्या होगा डेफिनेशन? स्किनर के अनुसार बाल मनोविज्ञान बालक के व्यवहार एवं अनुभव का विज्ञान है। इसका मतलब क्या है कि जो स्किनर साहब है वो ये मानते हैं कि जो बच्चे होते हैं ना, हम बच्चों का जो बिहेवियर होता है उसका जो हम स्टडी करते हैं, साथ ही उनको जो भी जीवन में अनुभव होता है, जो भी एक्सपीरियंस होता है, उन सभी को हम समझते हैं, वो क्या होता है आपका, वही होता है बाल मनोविज्ञान। किसका मानना है आपके? आपका स्किनर साहब। बाल विकास या बाल मनोविज्ञान एक ही है।
इसमें हम बालकों के विकास का ही अध्ययन करते हैं। तो इनका यही मानना है कि बच्चों का जो भी वर्ताव होता है, जो भी स्वभाव होता है, जो भी व्यवहार होता है वो, और उनकी लाइफ में वो जैसे जैसे बढ़ते हैं, उम्र उनकी बढ़ती है, वैसे वैसे वो जो भी अनुभव क्या करते हैं, महसूस करते हैं, उन्हीं सब का जो हम वैज्ञानिक जो साइंटिफिक स्टडी करते हैं वो क्या होता है, वही उनका बाल मनोविज्ञान होता है या बाल विकास होता है। चलिए इन सबको ना देखते चलिएगा कि इनसे कैसे सवाल बनेंगे ये भी हम देखेंगे। मनोविज्ञान और क्या है, एक और इन्होंने डेफिनेशन दिया है, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह किसने कहा? अच्छा ये सवाल है, ध्यान रखिएगा। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, ये किसने कहा? तो याद रखिएगा स्किनर साहब ने कहा। जब थॉर्नडाइक ने ना शिक्षा के बारे में बच्चों के लिए कहा तो इन्होंने भी उस चीज का क्या किया, समर्थन किया। ये भी मानते हैं इस चीज को कि वाकई में जब आपका शिक्षा ही नहीं होगा तो बच्चों का जो विकास है वो कैसे हो सकता है, क्योंकि शिक्षा हमें क्या दिखाती है, सही रास्ता दिखाती है। अगर आपका विकास रास्ता है तो किस रास्ते पर चलना है, किस दिशा में चलना है, ये जो दिखाती है वो हमें क्या दिखाती है, शिक्षा दिखाती है। इसीलिए स्किनर साहब का मानना है कि मनोविज्ञान शिक्षा का क्या है, आधारभूत विज्ञान है। ये किसने कहा है, स्किनर ने कहा है। इस सेंटेंस को याद रखिएगा, इससे भी सवाल बनते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। देखिए मैंने सवाल की बात की थी, हम टॉपिक के साथ सवाल भी करते जाएंगे। मनोविज्ञान शिक्षा का सबसे बुनियादी विज्ञान है। बुनियादी या आधार एक ही है, बुनियादी विज्ञान है। यह किसकी परिभाषा है? तो अभी हमने देखा किसकी परिभाषा है, स्किनर साहब। इन्होंने ही कहा है कि शिक्षा क्या है, बुनियादी विज्ञान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और भी मनोवैज्ञानिक हैं। क्रो एंड क्रो के अनुसार बाल विकास की परिभाषा। बहुत सारे मनोवैज्ञानिक मिलेंगे, क्रो एंड क्रो ये भी क्या है, मनोवैज्ञानिक है। इनका मानना है कि बाल मनोविज्ञान वह विज्ञान है जो व्यक्ति के विकास का वैज्ञानिक अध्ययन गर्भकाल से किशोरावस्था तक करती है। अब एक वर्ड आया, गर्भकाल से किशोरावस्था। वाकई में जब आप चाइल्ड साइकोलॉजी को धीरे धीरे पढ़ते जाएंगे, चूंकि आप लोगों का फर्स्ट क्लास है, जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे तो आप लोगों को समझ में आएगा कि जो छोटा सा बच्चा होता है ना, जैसे ही माता के गर्भ में आता है वैसे ही उसका विकास प्रारंभ हो जाता है। माता के गर्भ में ही उसके मस्तिष्क का, हृदय का, हाथ पैर का विकास प्रारंभ हो जाता है। फिर गर्भकाल से लेकर उसका जीवन पर्यंत तक विकास होता रहता है। हमारे जो मनोवैज्ञानिक है, कई ऐसे मनोवैज्ञानिक है जिनका मानना है कि किशोरावस्था तक, किशोरावस्था मीन्स क्या होता है कि आपका जो 12 से 18 वर्ष की आयु है, जो आपका चाइल्ड साइकोलॉजी मानता है उम्र, तो इस उम्र में जो बच्चा होता है यहाँ तक इनका विकास होता है। ये किनका मानना है? आपके क्रो एंड क्रो का, कि जो बाल मनोविज्ञान है वो गर्भकाल से किशोरावस्था तक का क्या करती है, स्टडी करती है, अध्ययन करती है। तो हम जब अवस्थाएं देखेंगे, अध्ययन देखेंगे, तो इन सब चीजों को बहुत डीप में देखेंगे। ठीक, आगे बढ़ेंगे। हरलॉक, ये भी एक मनोवैज्ञानिक है, ये क्या मानते हैं कि विकास की सीमा अभिवृद्धि तक ही नहीं अपितु इसमें प्रौढ़ावस्था के लक्ष्य की ओर परिवर्तनों का परिवर्तन या प्रगतिशील क्रम क्या रहता है, निहित रहता है। अब इस सेंटेंस का मतलब क्या है, सिंपली इतना समझिएगा, जो शिक्षा मनोविज्ञान है ना, वो आपके वृद्धि तक ही सीमित नहीं है, बल्कि जब तक आप विकास के अंतिम बिंदु को प्राप्त नहीं कर लेते तब तक की अवस्था है। आप लोग आगे इसको और बेहतर तरीके से समझेंगे। अभी फिलहाल ये देखिए कि जो विकास की सीमा होती है ना, वो असीमित है। आप लोग विकास भी देखेंगे कि विकास क्या होता है, तो सिंपली विकास का अर्थ समझिए, विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जो सतत, सतत मीन्स कंटिन्यू, तो विकास या डेवलपमेंट ऐसा प्रोसेस है या ऐसी प्रक्रिया है जो कंटिन्यू चलती है जब तक आप मृत्यु को प्राप्त नहीं कर लेते हैं। तो ये क्या है, आपका विकास है। वृद्धि क्या होता है, वृद्धि देखिएगा यहाँ पास वर्ड यूज हुआ है अभिवृद्धि। तो अभिवृद्धि जो होती है ना, वो आपके केवल शारीरिक विकास तक सीमित होती है। एक वक्त के बाद आपकी लंबाई रुक जाती है, तो वो क्या है, आपका वृद्धि है, ग्रोथ है। लेकिन जो आपका विकास है, विकास और वृद्धि में अंतर यही है, ये आपका अभिवृद्धि है, ये एक सीमा के बाद रुक जाएगी, ठीक। लेकिन जो हमारा विकास होगा वो कंटिन्यू चलता ही रहेगा जब तक आप मृत्यु को क्या कर नहीं लेते, प्राप्त नहीं कर लेते। चलिए आगे बढ़ते हैं। Why study child psychology, वही है, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि हम क्यों कर रहे हैं चाइल्ड साइकोलॉजी का स्टडी। सिंपल सी है, ताकि हम बच्चों में होने वाले व्यवहार, उनके समस्याओं और वो जो भी महसूस करते हैं, उनके लाइफ में जो भी चीजें होती हैं, उनको समझने के लिए चाइल्ड साइकोलॉजी क्या करता है। सिंपली इतना बस अर्थ याद रखिएगा। अगर आपसे कोई पूछे कि चाइल्ड साइकोलॉजी का डेफिनेशन क्या होगा, तो इतना ध्यान रखिएगा कि चाइल्ड साइकोलॉजी वो साइकोलॉजी होता है या वो मनोविज्ञान है जिसमें हम बच्चों के किसी भी समस्या के समाधान तक पहुंचते हैं। या दूसरी भाषा में हम कह सकते हैं कि चाइल्ड साइकोलॉजी या बाल मनोविज्ञान हमें बच्चे के किसी भी समस्या के समाधान तक पहुंचाता है या मार्ग दिखाता है। तो ये हो गया why study child psychology.
यहाँ पास फैमिली फोटो दिया हुआ, इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि जो बालकों का जो विकास होता है ना, उसमें सबसे जो पहली इकाई और मुख्य इकाई होती है, जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है, वो किसका होता है? फैमिली का होता है। जो घर का माहौल होता है, जो घर का एनवायरनमेंट होता है, वो बच्चे के विकास में बहुत प्रभाव डालते हैं, बहुत इफेक्ट डालते हैं। कैसे? आप देखेंगे बच्चों में अनुकरण, अनुकरण एक वर्ड यूज हुआ है। अनुकरण का सिंपल अर्थ होता है नकल करना, इमिटेशन करना। तो बच्चे क्या करते हैं? नकल करते हैं। ये छोटे बच्चे हैं, अभी क्या कर रहे हैं ये लोग? ये घर में है, छोटे से बच्चे हैं, अभी ये चुप है, कुछ बोल नहीं पा रहे हैं बस, लेकिन चीजों को देख रहे हैं, समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, अभी बोल नहीं पा रहे हैं। जब यही दोनों बच्चे क्या होंगे, इस स्टेज में आ जाएंगे, तो ये घर का पूरा क्या सीख लेंगे? व्यवहार, वातावरण, जो भी होगा, जो भी भाषा होगा, ये सब सीख लेते हैं। और यही सीखे हुए बच्चे क्या करते हैं, घर से सीखकर स्कूल में जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जब बच्चे स्कूल में आते हैं तो वो अपना ज्ञान लेकर आते हैं। तो ये छोटे बच्चे हैं, अभी ये डिफरेंस को दर्शा रहा है। आप ऐसे देख सकते हैं कि ये छोटे बच्चे हैं अभी, ये अभी बस चीजों को देख सकते हैं, सुन सकते हैं, क्योंकि इतना बच्चा का विकास नहीं हुआ रहता कि वो बोल सके या कुछ रिएक्ट कर सके। उसके बाद जब बच्चे बड़े होते हैं, फिर बड़े होते हैं, फिर ये लोग क्या करते हैं, जब स्कूल जाते हैं तो अपना एक्सपीरियंस लेकर जाते हैं। तो जो बच्चे के विकास में जो सबसे पहली भूमिका होती है वो परिवार की होती है। परिवार बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसीलिए हर घर में ऐसा माहौल होना चाहिए कि बच्चा क्या करे, एकदम फ्रेंडली रहे, बच्चा डरा सहमा ना रहे। कभी कभी ऐसा होता है ना, हम बच्चों पर बहुत ज्यादा दबाव डालते हैं किसी चीज के लिए, उसे प्रेशराइज करते हैं, हम अपनी सोच उस पर थोपते हैं, तो क्या होता है, बच्चा खुलकर सामने नहीं आ पाता, वो अपनी बातों को खुलकर नहीं बोल पाता है। इसका क्या होता है नतीजा बहुत बुरा भी होता है। हम आज बहुत एक रियलिटी है कि आज हम दुनिया में जितना भी चोरी, रेप, ये नशा, ये सारी चीजें देख रहे हैं, बेरोजगारी, ये सब कहीं ना कहीं क्या होता है, इन्वायरमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है। तो ये सब इन्वायरमेंट का कारण है। जो पहला जो इन्वायरमेंट होता है वो फैमिली ही प्रोवाइड करती है। फैमिली का मतलब सिर्फ आपका ब्लड रिलेशन नहीं होता, फैमिली का मतलब वो होता है कि आप जिनके साथ रह रहे हैं, आप उन्हें कैसा सपोर्ट करते हैं, उन्हें कैसा इन्वायरमेंट देते हैं, वो बच्चे के विकास को दिखाता है। बच्चे का विकास चूंकि जब आप लोग अवस्था में देखेंगे तो एक एक चीज से समझेंगे कि कैसे, किस एज में बच्चा कैसा महसूस करता है, तो आप लोगों को और ज्यादा क्लियर होगा। चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं। देखिए एक सवाल है, परिवार एक साधन है। पहला ऑप्शन है अनौपचारिक शिक्षा का, इनफॉर्मल एजुकेशन। तो मैं आपको बता दूं, जो विद्यालय होता है उसमें क्या होता है, फॉर्मल एजुकेशन होता है, सिस्टमेटिक वे पे एजुकेशन कराया जाता है। उसमें बताया जाता है कि बच्चा कैसे पढ़े, कैसे आगे बढ़े, एक नियम होता है, एक रूल होता है। लेकिन हमारा जो परिवार होता है ना, उसमें किसी भी तरह का ऐसा कोई एकदम से एक ही टाइम पे बैठ के या नहीं, आज 4 बज गया चलो आप लोगों की ट्रेनिंग शुरू, 4 बज गया है चलो अब आप लोग बोलना शुरू करो, 4 बज गया आप लोग खाना शुरू करो, नहीं। बच्चा क्या रहता है, एकदम फ्री रहता है वो। जैसा देखिए आप इस इमेज से समझिए, ये छोटा बच्चा है, इनको बैठ के तो कोई कुछ नहीं सिखा रहा है। ये छोटे से बच्चे क्या है, घूमते रहते हैं इधर से उधर, इनको कई लोग खिलाते हैं, घुमाते हैं, तो ये क्या कर रहे हैं, चीजों को ऑटोमेटिक सीख रहे हैं। यहाँ पर अनौपचारिक का मतलब है ऑटोमेटिक, मतलब कोई भी चीजें फॉर्मल नहीं हो रही है। फॉर्मल आप चीजों को कहाँ सीखते हैं, क्लास में बैठकर एकदम डिसिप्लिन के साथ। लेकिन क्या घर में आप बैठ के एकदम डिसिप्लिन से सीखते हैं? नहीं, आप घर में वही चीजें सीखते हैं जो घर वाला आपको दिखाता है, जो समझाता है, बैठकर नहीं, बल्कि आप लोग सिर्फ ऑब्जर्व करते हैं। जैसे जैसे आपका घर का माहौल होगा वैसे वैसे आप चीजों को सीखेंगे, अनौपचारिक रूप से, इनफॉर्मल रूप से। लेकिन क्लासरूम में आप एक सिस्टमेटिक वे पे बैठते हैं। तो यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है अनौपचारिक शिक्षा का। तो परिवार किसका साधन है? औपचारिक शिक्षा का। मैंने कहा कि जो ये परिवार होता है ये विकास की पहली इकाई होती है, यही आपको मार्ग दिखाती है। तो बच्चा क्या करता है, एकदम अनौपचारिक रूप से शिक्षा करता है। आप लोगों को वर्ड क्लियर हो रहा है ना, इनफॉर्मल, बस इतना समझ लीजिए। जैसे आप क्लास में ना एकदम सिस्टमेटिक टीचर के सामने एकदम डिसिप्लिन से रहते हैं, लेकिन घर में आप एकदम बिंदास रहते हैं। बिंदास रहना मतलब अनौपचारिक और डिसिप्लिन में रहना मतलब औपचारिक। ठीक, आगे बढ़ते हैं। औपचारिक शिक्षा नहीं, औपचारिक शिक्षा कहाँ होता है आपका, स्कूल में होता है, तो ये गलत हो जाएगा। दूरस्थ शिक्षा, डिस्टेंस की अभी बात ही नहीं हो रही है। गैर औपचारिक शिक्षा, गैर औपचारिक या अनौपचारिक एक ही है, तो ये भी सब वर्ड ऐसे हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, अनौपचारिक शिक्षा। अब आपका जो क्या है, चाइल्ड साइकोलॉजी है, वो हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, क्यों है, कैसे है, ये हम आगे की क्लास में देखेंगे। बस अभी इतना समझिए कि चाइल्ड साइकोलॉजी जो है वो हमारे हर क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हम चाइल्ड साइकोलॉजी को, बाल मनोविज्ञान को जितने बेहतरीन तरीके से समझेंगे, हम बच्चों को भी उतनी ही बेहतरीन तरीके से समझेंगे। आपके hostel warden में इसे शामिल करने का रीजन यही है कि आप बाल मनोविज्ञान को पढ़ें, समझें कि बच्चा कैसा अनुभव करता है और बिल्कुल उनको अपनी ही जगह में रखकर उन्हें क्या करें, किसी भी समस्या के समाधान तक पहुंचा सकें। इसलिए चाइल्ड साइकोलॉजी को आपके विषय में शामिल किया गया है। आज के लिए इतना ही, कल हम मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you.
अब करंट अफेयर्स की तैयारी होगी और भी आसान, क्योंकि जितने भी विद्यार्थी हो, चाहे आप किसी भी कोचिंग से क्यों ना हो, आप बिल्कुल निःशुल्क हमारे संस्था पर आकर पढ़ सकते हैं ऑफलाइन, बिल्कुल फ्री। समय होगा शाम को 5 बजे माह के प्रत्येक दूसरे शनिवार को, और जगह होगा competition community, Mangla Chowk, Bilaspur. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।